अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। आज की इस वीडियो में आपको मैं capital smart city sector J के हवाले से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि सेक्टर जे में तीन बातें जो मेन है। Number one is location, number two sizes of plots in sector J, and number three what is the current status of development in sector J. अब बात करें जो पहली बात लोकेशन के लिहाज से, तो लोकेशन के लिहाज से सेक्टर जो है जो है वो इंतहाई अहम ब्लॉक है। वो इसलिए अहम है कि एंट्रेंस गेट के साथ जो चक्री रोड में मेन गेट है smart city का, जिसे एक्सेस गेट वन कहते हैं, और उसके साथ लेफ्ट साइड पे जो प्लॉट वाक़ है, जो ब्लॉक वाक़ है, उस ब्लॉक में सबसे पहला सेक्टर जो सेक्टर जे आता है। राइट साइड पर सेक्टर जी है और लेफ्ट साइड पर सेक्टर जे है। इन दोनों प्लॉट्स में ये फ़र्क ये है कि दोनों में सिर्फ दस मरला के प्लॉट्स हैं। लोकेशन वाइज दोनों सेम है और साइजेस वाइज प्लॉट के दोनों सेम है। डेवलपमेंट वाइज दोनों 180 डिग्री ऑपोजिट हैं। जी ब्लॉक जो वो 80 से 90 परसेंट डिलीवर हो गया है और जो जे ब्लॉक है वो 80 टू 90 परसेंट नॉन डेवलप है। इस वक्त जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं, जे ब्लॉक के साथ आगे मेन रोड के ऊपर जो कमर्शियल प्लॉट्स होंगे जिनकी ब्राउनिंग का काम का आगाज़ हुआ है वो प्लॉट्स हैं। और लेफ्ट साइड पर जो आपको कुछ प्लांटेशन, कुछ रॉ लैंड नज़र आ रही है, जहाँ पर कुछ दरख्त वगैरह, कुछ रॉ लैंड है, ये वाला जो एरिया आपको नज़र आ रहा है ये सारे का सारा जे ब्लॉक में फॉल करता है। इसकी लोकेशन की इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि इसकी लोकेशन में सबसे अच्छी बात यह कि इस ब्लॉक में पार्क्स काफ़ी ज़्यादा हैं। तीन लीनियर पार्क्स हैं, दो मेन स्ट्रीम पार्क हैं। तो जो भी मेम्बरान होंगे हर एक प्लॉट के हर एक मेंबर को ईजी एक्सेस होगी किसी भी नियर बाय पार्क तक। जितने smart city में अभी तक कमिटमेंट की है कि अब हम लीनियर पार्क का कॉन्सेप्ट पाकिस्तान में लेके आ रहे हैं और ये कॉन्सेप्ट पाकिस्तान में बिल्कुल नया है, तो इसको जे ब्लॉक में सबसे अच्छा जस्टिफाई किया गया कि मैं भी आपको गूगल अर्थ लोकेशन पर मैप एक्सप्लेन करता हूँ कि ये पार्क का जो कॉन्सेप्ट है ये किस तरह से वैलिड है। तो हम स्क्रीन पे ओवरसीज़ प्राइम सेक्टर जे का जो मैप है, लेआउट प्लान है, वो देख सकते हैं। ओवरऑल जो मास्टर प्लान है उसमें सेक्टर जे जो है वो इस लोकेशन पर आता है, इस जगह पे। अब ये चक्री रोड पे एंट्रेंस गेट के साथ, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की है, बिल्कुल साथ लोकेटेड है। और इसमें अच्छी बात जो दूसरी है, वो मैंने पार्क्स का जिक्र किया था, तो अगर आप छोटे पार्क्स काउंट करें तो वन टू और उसके बाद आ जाता है थ्री, और ये भी साथ के एल और के जे ब्लॉक के दरमियान में वाक़ है, तो ये भी काउंट करें तो फोर पार्क्स ये हो गए। लीनियर पार्क्स की बात करें तो वन टू थ्री। अब सेवन पार्क्स एक ब्लॉक के अंदर, that is more than good, क्योंकि जो भी मेम्बरान होंगे यहाँ प्लॉट बड़े कम हैं, यानी कि जितने प्लॉट्स हैं दस मरला के उसके लिहाज से देखा जाए तो यहाँ पे बड़े ही ज़्यादा पार्क्स हैं। तो मेम्बरान जो यहाँ पे जिनको प्लॉट्स एलोकेट होंगे या जिन्होंने अपनी लोकेशन चूज़ की है, इवन दो इसकी development comparison to block G late है, जैसे मैंने जिक्र किया वीडियो के शुरू में कि वहाँ पे एट्टी परसेंट डेवलप हो चुका है, यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट डेवलप्ड है। तो उसकी रीज़न ये है कि ये ब्लॉक बहुत छोटा ब्लॉक है, जब इसको सोसाइटी डेवलप करना चाहेगी तो मेरा नहीं ख्याल है कि इसमें टाइम लगेगा, विद इन नो टाइम ये प्लॉट्स जो हैं वो डेवलप हो जाएंगे। अब मैं आपको गूगल अर्थ लोकेशन पे मैप थोड़ा सा मैं लाइट करता हूँ तो आपको आइडिया मिल जाएगा कौन से साइड डेवलप हैं और कौन से साइड नॉन डेवलप हैं। शुरू की जो स्ट्रीट्स हैं, ये स्ट्रीट वन कह लें और ये स्ट्रीट टू, स्ट्रीट थ्री, ये वाला एरिया जो है इनकी ब्राउनिंग हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं गूगल अर्थ पे।
और इसके बाद जो पीछे वाली साइड्स हैं, जिसमें ये वाली साइड्स आ जाती हैं पूरी, इस लीनियर पार्क की बैक साइड पे जितना एरिया है ये तमाम का तमाम एरिया नॉन डेवलप्ड है। और इस साइड से देखा जाए तो ये वाला सारा एरिया जो है ये नॉन डेवलप्ड है अर्थ वर्क वाइज, जो कि ब्लॉक के डेवलपमेंट का फिफ्टी परसेंट होता है, तो फिफ्टी परसेंट में से आप कह लेंगे अर्थ वर्क वाइज ये जो पार्ट है हाफ प्लॉट डेवलप्ड है और हाफ प्लॉट नॉन डेवलप्ड है। इसके अलावा बाकी इस ब्लॉक में कोई स्ट्रीट्स का प्लान, कोई लेआउट प्लान, जो कारपेटिंग स्ट्रीट की होती है, एसफाल्ट होता है, ब्लैक टॉप होता है, स्ट्रीट लाइट्स का लगना और उसके अलावा सीवरेज का काम और फुटपाथ का बनना, उनमें से कोई काम का भी आगाज़ नहीं किया गया। तो यहाँ पे डेवलपमेंट वाइज ब्लॉक जे थोड़ा सा पीछे है। अब इसी ब्लॉक को आप देख लें अगर गूगल अर्थ लोकेशन पे, ये एंट्रेंस गेट है और ये ब्लॉक है। अब जिन मेम्बरान के यहाँ पे प्लॉट होंगे तो उनको डेफिनेटली बड़ी ईजी एक्सेस है इस साइड पे भी, और इस रोड को यूज़ करते हुए बड़ी ईजी एक्सेस ले सकते हैं वो Overseas Central साइड की भी। उसकी वजह यह है कि ये रोड आगे लीड करता है इस ब्रिज की तरफ और ये ब्रिज आगे लीड करता है four hundred main feet main boulevard पे, और इस रोड से आप आगे ईजी एक्सेस ले सकते हैं एम टू पे जो smart city का इंटरचेंज है उस पर। तो बड़ी आप ईजी एक्सेस ले सकते हैं, लोकेशन वाइज आपको बड़ी फिजिबिलिटी है इस ब्लॉक के मेम्बरान को, क्योंकि मेन रोड के ऊपर ब्लॉक वाक़ है। और दूसरी इनको इस ब्लॉक के मेम्बरान को जो है वो कमर्शियल की एक्सेस बड़ी ईजी होगी। इस ब्लॉक में कोई क्लास थ्री मार्केट नहीं रखी गई, यानी छोटे चार मरला के प्लॉट नहीं रखे गए, उनके लिए यहाँ पर जो मेन रोड पर कमर्शियल हैं वही उनकी नियर बाय एक्सेस पे होंगे। तो इसलिए इस ब्लॉक की जो बाकी अम्यूनिटीज़ हैं उसके लिहाज से काफ़ी अच्छी फिजिबिलिटी बनती है। अब देखते हैं जी गूगल अर्थ लोकेशन पर कि इस ब्लॉक का एरिया कुछ अर्सा पहले कैसा था और आज की डेट में कैसा है। ये इस ब्लॉक की लोकेशन है, मैं दोबारा लाइट मैप को डार्क करता हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाए। ये ब्लॉक जे है जी, ये मेन रोड है, या मेन रोड देख सकते हैं। इस मेन रोड के साथ ये सारा ब्लॉक जे वाक़ है। अब मैं मैप को थोड़ा लाइट करता हूँ और आपको सैटेलाइट इमेजेस की मदद से एक्सप्लेन करता हूँ कि आज की डेट में यहाँ पे क्या स्टेटस है और आने वाले दिनों में यहाँ पे जब डेवलपमेंट में चेंजेस आएंगी तो उसके लिहाज से मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँगा। अब अगर इसकी टाइमलाइन पर जाएँ और इसकी बाकी प्रीवियस जो इमेजेस हैं गूगल अर्थ की उनको देखें तो इसमें जो चेंजेस आए हैं तो आप देख लें जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में इसमें चेंजेस ना होने के बराबर थे, नहीं आज की डेट में जैसे है उतना ही डेवलप हुआ था तब। अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएँ तो मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में तब भी तकरीबन ये शुरू का जो एरिया वही डेवलप था, पीछे वाला एरिया नॉन डेवलप था। अगर हम इसको थोड़ा मज़ीद पीछे करें यानी कि जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, तो सॉरी ये पूरा एरिया जो बनता है सारा का सारा नॉन डेवलप था, सिर्फ ये कुछ पार्ट पे इनिशियली काम हुआ था, बाकी एरिया तकरीबन नॉन डेवलप था। अब ये मैप की मदद से काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल जाती है इससे। अब इसको थोड़ा मज़ीद रिवर्स करें तो शुरू में कुछ मेन रोड पे काम हुआ था, बल्कि ये वाले एरिया की ब्राउनिंग भी नहीं हुई थी, तो सारा का सारा एरिया नॉन डेवलप कंसिडर होता था। अब इसको मज़ीद मई ट्वेंटी ट्वेंटी में देखें तो इवन तो शुरू के जो मेन रोड के साथ बिल्कुल कमर्शियल प्लॉट का एरिया है, इस एरिया पे वर्किंग नहीं हुई थी, तो इस एरिया में अभी आज की डेट में आप देख सकते हैं कि जब साइट विजिट करते हैं इटसेल्फ तो आपको बड़ी क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिलती है यहाँ पे क्या चीज़ें थी। और अगर इसको मई ट्वेंटी ट्वेंटी से अब ले लें अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी में, तो यहाँ पे कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता था। यहाँ पे सोसाइटी जो थी उसकी पुरानी सोसाइटी का गेट था यहाँ पे, और इसके अलावा यहाँ पे कोई चीज़ एग्जिस्टेंस में नहीं थी। यहाँ पे एक पुरानी सोसाइटी का गेट था और सोसाइटी ने अपनी तरफ से यहाँ पे काम शुरू नहीं किया था। अब मैं टाइम लाइन को पीछे से आगे की तरफ मूव करता हूँ ताकि आपको दोबारा एक अंडरस्टैंडिंग मिल जाए। मई ट्वेंटी ट्वेंटी में ये स्टेटस था, देन जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी में ये स्टेटस था, जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में सॉरी, ये स्टेटस था। May twenty twenty one status was like this and current status is like this. यानी कि जो पीछे वाली साइड पे ये साइड है, मैं गूगल अर्थ लोकेशन में दिखाऊँ तो थोड़ा सा एल ब्लॉक के पार्क ये वाला जो काम है इस पर भी काफ़ी हद तक काम हुआ है। आने वाले दिनों में जब इस पर मज़ीद डेवलपमेंट होगी तो इसके हवाले से मैं मज़ीद वीडियोस बना दूँगा। Again back to real time footage, और इसमें आप दोबारा देख सकते हैं कि जो मैंने अभी गूगल अर्थ लोकेशन पे आपको सारा एरिया एक्सप्लेन किया है अबाउट द लैंड के शुरू के जो प्लॉट्स हैं और शुरू के कुछ स्ट्रीट्स हैं जो लीनियर पार्क से पहले यानी लीनियर पार्क से नॉर्थ साइड पे हैं। अगर your face is towards Rawalpindi तो आपको जो साइड मिलती है वो साइड डेवलप्ड है और बैक वाली साइड पे जो एरिया है वो नॉन डेवलप्ड है। उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में, क्योंकि ये जो ब्लॉक है सारा ये बहुत छोटा सा ब्लॉक है, आपने मैप पे भी देखा कि चंद स्ट्रीट्स हैं सिर्फ, और इस ब्लॉक में ज़्यादातर पार्क्स ही हैं। तो सोसाइटी जो इस तरह की चीज़ होती है एंट्रेंस गेट के साथ उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करती है। अब देखें ओवरसीज़ ईस्ट जो है उसमें ब्लॉक्स जो हैं वो डेवलप हुए हों या ना हुए हों, आप लीनियर पार्क जाके देखें यू विल बी अमेज्ड कि जिस तरह से डेवलपमेंट वहाँ पे हुई है। ब्लॉक बी और ब्लॉक सी के दरमियान, ए और ब्लॉक बी के दरमियान में जो लीनियर पार्क है फुली कंप्लीटेड। उसके बाद अगर आप ब्लॉक ए और ब्लॉक के के दरमियान देखें, ब्लॉक बी और ब्लॉक जे के दरमियान में देखें, ब्लॉक सी और ब्लॉक आई के दरमियान में देखें, जितने ब्लॉक्स हैं यू विल बी अमेज कि जितनी सोसाइटी ने वहाँ पे तेज़ी से डेवलपमेंट की है, बहुत अच्छी तरीके से की है। तो ये भी ब्लॉक में इसी तरह ब्लॉक जे में जो प्लॉट्स हैं उनके साथ साथ जो लीनियर पार्क्स हैं उन पे आने वाले दिनों में सोसाइटी मेरे ख्याल में काफ़ी तेज़ी से काम करेगी। काफ़ी हद तक ब्राउनिंग भी आपने देख ली शुरू के स्ट्रीट्स में, और बाकी जो पीछे वाली लेन्स हैं या स्ट्रीट्स हैं वहाँ पे भी डेवलपमेंट जो आने वाले दिनों में होगी तो इंशाल्लाह मैं उसकी दोबारा वीडियोस बना दूंगा। अब लोकेशन का मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि लोकेशन वाइज बहुत अच्छा ब्लॉक है, इसमें कोई डिप्रेशन नहीं है ब्लॉक में, बहुत अच्छी जगह पे अच्छी लैंड के साथ प्लॉट है, ब्लॉक है, एंट्रेंस गेट के बिल्कुल साथ है, एक्सेस रोड वन के बिल्कुल करीबी तरीन करीब तरीन ब्लॉक है, और इसकी वजह से काफ़ी ईजी एक्सेस मिलती है उन मेम्बरान को। आप किसी भी दूसरी साइड पर अगर जाना चाहें, ओवरसीज़ ईस्ट, ओवरसीज़ प्राइम, किसी भी साइड पर जाना चाहें, prime sorry overseas central, golf course, किसी तरफ जाना चाहें, ईजी एक्सेस मिलती है। So this was it from today. अगर आपको smart city में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।